मित्रों नमस्कार, मैं Raj Jyotishx Guru फिर से हाजिर हूं आप लोगों की सेवा में और हर बार की तरह इस बार भी मैं एक नए विषय नए टॉपिक के साथ आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हूं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे पिछले कुछ वीडियोस लगातार सूर्य ग्रह से संबंधित है। हम अब तक पहले भाव से लेकर आठवें भाव तक सूर्य की स्थिति और उसके फल पर हम वीडियोस बना चुके हैं और उसी कड़ी में, उसी सीरीज में यह हमारा अगला वीडियो है। और आज हम इसमें बात करेंगे कि अगर सूर्य नौवें घर में या नौवें भाव में बैठा हो, sun in ninth house, तो उसका क्या परिणाम होगा या उसका क्या फल जातक को मिल सकता है। मित्रों, वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से बात करना चाहता हूं। जैसे कि आप सब जानते हैं, उत्तर प्रदेश के चुनावों की तारीखों का ऐलान हो चुका है। 10 मार्च को इसका रिजल्ट जो है आप सबके सामने होगा। लेकिन मैं आप सब लोगों से दरख्वास्त करना चाहूंगा कि हमारे संत समाज का एक व्यक्ति श्री योगी आदित्यनाथ जी अब तक 5 साल तक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं और भविष्य में भी वो मुख्यमंत्री के तौर पर ही यूपी के इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है, आप किसी पार्टी को छोड़ दीजिए। हमें किसी पार्टी से कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है अपने संत समाज से। अगर हमारे संत समाज का कोई व्यक्ति किसी प्रदेश का या देश का नेतृत्व करने के लिए आगे आया है तो हम सब धर्म प्रेमी व्यक्तियों का ये कर्तव्य है कि हम उसको इस काम के लिए हम उसको सहयोग करें। तो मेरी आप सब लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं, मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप बिना शर्त योगी आदित्यनाथ जी जो हमारे संत समाज से जुड़े व्यक्ति हैं उनका आप सहयोग करें और उनको ही वोट देकर उन्हें भारी बहुमत से जिताएं। चलिए मित्रों, अब हम अपने वीडियो पर आगे बढ़ते हैं। हम बात करेंगे कि अगर सन नौवें घर में, नौवें भाव नाइन्थ हाउस में अगर विराजमान हो तो उसका क्या फल जातक को मिल सकता है। देखिए, जब किसी व्यक्ति का जन्म दोपहर के वक्त होता है तब सूर्य उसकी कुंडली में नौवें घर में विराजमान होकर आते हैं। इस भाव में सूर्य का प्राय शुभ फल ही मिलता देखा गया है। यह भाव धर्म का भाव है। सूर्य देव भी धार्मिक ग्रह है, हालांकि उन्हें क्रूर ग्रह भी कहा जाता है, लेकिन वो धार्मिक ग्रह है, इसमें कोई भी अतिशयोक्ति नहीं है।
ज्योतिष के कारक ग्रहों में से सूर्य देव भी एक हैं, इसलिए इस भाव में सूर्य की उपस्थिति जातक को ज्योतिष के प्रति रुचि पैदा करवाती है। जातक का ज्योतिष के प्रति विशेष लगाव होता है और अगर सूर्य को इस भाव में बैठे सूर्य को बुध और गुरु का सहयोग मिल जाए तो ऐसा व्यक्ति प्रसिद्ध ज्योतिष भी बन जाता है। यहां पर बैठे सूर्य पर अगर पाप प्रभाव ना हो तो जातक सदाचारी और संत के जैसे आचरण करने वाला होता है। सिंह राशि का सूर्य जातक को भाग्यवान बनाता है। ऐसा व्यक्ति उच्च श्रेणी का जीवन जीते हैं। यहां पर बैठा नौवें घर में बैठा उच्च का सूर्य जातक को स्वाभिमानी बनाता है। ऐसा लोग प्राय या अक्सर अगर अपना व्यापार करें तो सफल रहते हैं, लेकिन नौकरी करने में उन्हें थोड़ी कठिनाई महसूस होती है, क्योंकि ऐसे लोग किसी के अंडर में काम नहीं कर सकते। या हम सीधी सीधी भाषा में कहें तो जिनका नौवें घर में उच्च का सूर्य होता है ऐसे लोग किसी से दबते नहीं हैं, इसलिए वो उनको दूसरों का ऑर्डर मानने में या उनका पालन करने में थोड़ी कठिनाई महसूस होती है। उच्च का अगर सूर्य नौवें घर में बैठा है तो ऐसे व्यक्ति अक्सर अपने शत्रुओं पर भारी पड़ते हैं। यहां पर बैठा नीच का सूर्य जातक की शादी के बाद भाग्योदय करवाता है। नौवें घर में बैठा अगर सूर्य बलवान हो तो उसको पिता के सुख में उसकी वृद्धि होती है या फिर उसके जो पिता है वो दीर्घायु होते हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। नौवें घर में अगर सूर्य शत्रु क्षेत्रीय होकर बैठ जाए और उस पर पाप प्रभाव भी अधिक पड़ जाए तो ऐसे लोगों को भाग्य में कमी आती है, अक्सर उनका भाग्य उनका साथ नहीं देता और ऐसे लोग कई बार नास्तिक होते भी देखे गए हैं कि उनका अपने धर्म से जो है मन उठ जाता है और वो अपना धर्म छोड़कर किसी दूसरे धर्म के प्रति चले जाते हैं। अगर इस प्रकार कोई भी नौवें घर में बैठे आपके सूर्य पर अगर पाप प्रभाव है और आपको इस तरह की महसूस हो रहा है कि भाग्य में कमी है या आप नास्तिक हो रहे हैं, अपने धर्म के प्रति आप विमुख हो रहे हैं, तो आपको सूर्य देव जी को रोज जल अर्पण करना चाहिए। यह आपके लिए लाभदायक रहेगा और आपके भाग्य में जो है वृद्धि करने वाला भी ये उपाय साबित होगा। चलिए मित्रों, इस वीडियो को हम यही विराम देते हैं। अगली बार अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर सूर्य 10वें घर में मौजूद हो तो उसका क्या फल जातक को मिल सकता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए आपके प्यार, आपके आशीर्वाद की तरह होता है और मुझे आपके प्यार और आपके आशीर्वाद की सख्त जरूरत है।
चलिए मित्रों, मुझे अब आज्ञा दीजिए, अगली बार फिर एक नई जानकारी के साथ मैं आप लोगों के बीच में हाजिर हूंगा। तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री राम।